नमस्कार, आप देख रहे हैं प्रदेश का सबसे भरोसेमंद news channel India news Rajasthan. मैं हूं आपके साथ Shubhendu Singh. Bulletin Pink City 360 में हम आपको राजधानी जयपुर की हर वो खबर दिखाएंगे जिससे आपका सरोकार जुड़ा है। सबसे पहले बात करेंगे प्रदेश में बढ़ते कोरोना के खतरे की। राजस्थान में कोरोना की जो रफ्तार है वो तेज होती हुई नजर आई है और इस वक्त की बड़ी खबर है कोरोना से जुड़ी ये बड़ी जानकारी। राजस्थान में एक बार फिर से कोरोना की रफ्तार तेज हो चुकी है। 24 घंटों में कोरोना के 102 नए केस मिले हैं और राजधानी जयपुर में सबसे ज्यादा छिहत्तर केस मिले हैं। जयपुर के बाद धौलपुर में सबसे ज्यादा 20 केस आए हैं। दौसा बांसवाड़ा में दो दो केस हैं और बीकानेर में एक केस सामने आया है। तो ये कोरोना से जुड़ी बड़ी जानकारी है जो कि आपके लिए बड़ी जरूरी है। और कोरोना की जो रफ्तार है पहले के मुकाबले तेज हो चुकी है, पहले के मुकाबले ज्यादा रफ्तार देखने को मिल रही है। और 24 घंटों में कोरोना के 102 नए केस मिले हैं और नए संक्रमण के मामले सामने आने के बाद सवाल उठ रहा है। राजधानी जयपुर में सबसे ज्यादा छिहत्तर केस मिले हैं और जयपुर के बाद धौलपुर में सबसे ज्यादा 20 केस सामने आए हैं। वहीं दौसा बांसवाड़ा में दो दो केस हैं, बीकानेर में एक मामला सामने आया है। यानी कि ये दिखाता है, बताता है कि कोरोना का खतरा अभी खत्म नहीं हुआ है, खतरा अभी भी बरकरार है और राजस्थान में एक बार फिर से कोरोना की रफ्तार बढ़ती हुई नजर आ रही है। मुख्यमंत्री अशोक गहलोत दिल्ली दौरे पर रहे और इस दौरान CM गहलोत ने देश में सांप्रदायिक घटनाओं को लेकर बीजेपी और आरएसएस को जिम्मेदार ठहराया। उन्होंने कहा कि आरएसएस और बीजेपी के लोग ही दंगे भड़काने का काम करते हैं। सात राज्यों में दंगा होना बड़ी बात है, प्रधानमंत्री को आगे आना चाहिए। साथ ही CM गहलोत ने देश में बढ़ते बिजली संकट पर चिंता जताई है। साथ ही सीएम ने उदयपुर में होने वाले चिंतन शिविर और संगठन के सवाल पर जवाब भी दिया है।
प्रधानमंत्री जी को आगे आके राष्ट्र को संबोधन करने में क्या दिक्कत हो सकती है? कई बड़ी पार्टी मांग कर रहे हैं उनसे। ये ऐसा बिंदु है जिसमें प्रधानमंत्री महोदय को खुद को आगे आकर के, ये तो क्या, ये तो अच्छी बात है ना। पता नहीं उनके क्या सलाहकारों ने क्या सलाह दे दी होगी, उस कारण से वो अभी तक तो उन्होंने ये किया नहीं है। कंडेम करना चाहिए। पूरे देश के अंदर इतना चिंताजनक हालात है क्योंकि हर व्यक्ति डरा हुआ, सहमा हुआ है, हिंसा का माहौल बन गया है, दंगे भड़काए जा रहे हैं। तो मैंने तो मांग की थी अमित शाह जी से, भाई आप एक सुप्रीम कोर्ट के हाई कोर्ट जज को बिठाओ और सात राज्यों में जो दंगे हुए थे, रामनवमी पे, रामनवमी पे दंगे हुए थे, वही दंगा एक करौली में हुआ उसके पहले नौ वर्ष पर, और सबकी आठों जगहों की जो अप्रोच है दंगे की, मोड ऑफ बना हुआ है जो उनका, वो एक साथ था। तो मालूम पड़े तो आगे दंगे रुक जाएंगे। आप दंगा भड़कने से हम लोग रोकने में कामयाब रहे हैं, ये कोई कम बात है क्या? एक कैजुअलिटी नहीं हो पाई वहाँ पर। और उसके बाद में ही बड़ा प्रचार प्रचार चल रहा है। दिल्ली से कई मीडिया वाले गए वहाँ पर, केंद्रीय मंत्रियों घर जाके तो गपशप करते हैं, बाहर जाके वो फिर बाइट लेते हैं। तो ये नाटक चलता रहता है। मैं बहुत गंभीरता से कहना चाहूँगा, ये तमाम सत्ता में बैठ गए हो, अच्छी बात है, डेमोक्रेसी है, और विथ ह्यूमिलिटी कांग्रेस ने हार स्वीकार करी। अब उसके बाद में समझ में नहीं आता, हम कोई आपस में दुश्मन है क्या? ये तो लड़ाई विचारधाराओं की लड़ाई है, सरकार बदलती रहती है, पर जिस रूप में ये लोग ये भड़का रहे दंगों को, इसमें षड्यंत्र है, षड्यंत्र की बू आती है। और मैं समझता हूँ सामने।
कांग्रेस संगठन चुनाव को लेकर प्रदेश कांग्रेस कमेटी के दफ्तर में कांग्रेस की अहम बैठक हुई है। पीआरओ संजय निरुपम ने कार्यकर्ताओं की बैठक ली और बैठक में डीआरओ और जिलाध्यक्ष मौजूद रहे। वहीं पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा भी इस बैठक का हिस्सा रहे। सभी नेताओं ने संगठन चुनाव को लेकर समीक्षा की है और बैठक के बाद पीसीसी चीफ गोविंद डोटासरा और पीआरओ संजय निरुपम ने बैठक में हुई चर्चा और संगठन की तैयारियों की जानकारी दी। क्या कुछ रहा है, जरा आपको सुनाते हैं।
जिन जिन एमएलएज ने कम मेंबर बनाए हैं, निश्चित तौर पर ये बहुत अच्छी बात नहीं है। उन एमएलएज को ज़्यादा से ज़्यादा मेंबर बनाने चाहिए थे, क्योंकि ये एक मौका होता है संगठन को बढ़ाने का। संगठन का एक वृक्ष है, इसमें जितना पानी डालेंगे, जितना खाद डालेंगे, उतना ही संगठन मजबूत होता है, और जितना संगठन मजबूत होगा उतना ही हम सब मजबूत होंगे। तो ये एक प्रक्रिया थी जिसके जरिए हम संगठन को मजबूती दे सकते थे और दिया है हमने, फिर भी कुछ लोग नहीं दे पाए। <laughs> आगे कुछ लोग नहीं दे पाए तो कोई बात नहीं, उनकी समस्या रही होगी, लेकिन मुझे बड़ी खुशी है कि हमारे अध्यक्ष महोदय जी के देख रेख में, उनके नेतृत्व में बड़े पैमाने पर मेंबरशिप चला और बहुत अच्छे ढंग से चला और बहुत अच्छे ढंग से सदस्य बनाएंगे पूरे देश में।
कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष का चुनाव डीआरओज को कराना है। तो ये संगठन की जो गतिविधि चल रही है, जो कार्यक्रम प्राधिकरण ने दिल्ली से दिया है, उसके मुताबिक ये लोग काम करेंगे और इनके वहाँ मीटिंग की, उनके जहाँ जरूरी होगा, आवश्यक होगा, वहाँ चुनाव कराने की ये सारी व्यवस्थाएं वहाँ के जिला अध्यक्ष और हमारे जो संगठन के नेता हैं वो लोग करेंगे। हम इनके साथ एक एक पीसीसी से पर्यवेक्षक और लगाएंगे, जिससे वो इनको कोऑर्डिनेट कर सके, इनकी वहाँ पर मीटिंग करा सके और उसके बाद में जब भी चुनाव का शेड्यूल जारी होता है, डेट तय होती है, उस डेट पे चुनाव की प्रक्रिया को संपन्न करा सके।
तो संगठन चुनाव को लेकर के अब तैयारियाँ भी हैं और बाकायदा इसके लिए संजय निरुपम जो कि पीआरओ नियुक्त हैं, वो यहाँ पर आते हैं और बाकायदा ये बताया जाता है कि दिल्ली से क्या पैगाम आया है। आप इसमें ये माना जा रहा है कि संगठन में आप जो नई जिम्मेदारियां अब आने वाले समय के अंदर होनी है, तय होनी है और इसके लिए बाकायदा संगठन चुनाव को लेकर के जो सरगर्मियां हैं, जिसको लेकर के कयास भी हैं, वो कैसे संपन्न हो पाता है। वहीं साथ ही साथ मेंबरशिप अभियान को लेकर के भी जानकारी दी गई। ब्लॉक के बाद जिला अध्यक्ष और तमाम जो अन्य नियुक्तियां हैं उनको लेकर के भी बात रखी गई है। डीआरओ और जिलाध्यक्ष इस दौरान मौजूद रहे। सेवा दल की आजादी की गौरव यात्रा को लेकर आरटीडीसी चेयरमैन धर्मेंद्र राठौर ने पीसीसी दफ्तर में जयपुर शहर कांग्रेस की बैठक ली है। निगम पार्षद और कांग्रेस के तमाम कार्यकर्ता इस बैठक में मौजूद रहे। आपको बताएँ कि तेरह मई को सेवादल की गौरव यात्रा जयपुर पहुंचेगी। यात्रा के समर्थन में शहर कांग्रेस रोड शो निकालेगी और इस दौरान बैठक में कांग्रेस पार्षद नीरज अग्रवाल और अरविंद मैथी ने सवाल उठाते हुए निगम में कमेटी गठित करने का मामला उठाया। उन्होंने कहा कि ढाई साल से ज्यादा का वक्त हो चुका है, लेकिन अभी तक कमेटियां नहीं बन पाई। बिना कमेटियों के कैसे काम करें, इस पर धर्मेंद्र राठौर दोनों पार्षदों को शांत करवाया। बेटे रोहित जोशी पर लगे दुष्कर्म के आरोप पर मंत्री महेश जोशी का बयान सामने आया। उन्होंने कहा कि मैं सच्चाई और न्याय के साथ हूं और जोशी के इस बयान के बाद पीसीसी चीफ गोविंद डोटासरा ने भी बयान देते हुए कहा कि एफआईआर दर्ज होने से कोई दोषी नहीं हो जाता, दोषी मेरा बेटा हो या कोई भी हो, सब पर कार्रवाई होगी।
और न्याय पे रहा हूँ। जैसा आपने बताया, मीडिया ने बताया कि कोई रिपोर्ट दर्ज हुई है,
माइक मनु सही हो रहा फ्रेम फ्रेम सही मनु
पुलिस निष्पक्षता के साथ में,
सही है सही है दोनों हाथ रखो।
गहराई के साथ में और सख्ती के साथ में उसकी जांच करे।
लाल जी माइक ही नहीं है। लाल जी थोड़ा माइक नीचे कर लो यार लाल जी।
ये प्रकरण हो चाहे कोई और प्रकरण हो, मैं हमेशा न्याय और सच्चाई के साथ रहूंगा।
मैं ऊपर उठा दूं।
एफआईआर करने मात्र से कोई दोषी नहीं हो जाता। अगर इन्वेस्टिगेशन में कोई भी व्यक्ति, चाहे वो मंत्री का बेटा हो चाहे वो मेरा बेटा हो, <clears throat> अगर वो दोषी पाया जाता है तो कांग्रेस पार्टी 100% कार्रवाई करेगी। हम भारतीय जनता पार्टी की तरह नहीं है कि जिस प्रकार से केंद्रीय गृह राज्य मंत्री के बेटे को सलाखों के पीछे हो गया, कोर्ट में गलत तथ्य पेश करके जमानत ले ली और कोर्ट ने वापस जमानत करके अंदर कर दिया, लेकिन न बीजेपी ने केंद्रीय मंत्री के ऊपर कार्रवाई की, न कोई उसके बेटे के ऊपर कार्रवाई की, न किसी तरीके का कोई बयान नहीं दिया उन्होंने, कोई कार्रवाई नहीं की।
और चौथी लहर की आशंका के बीच प्रदेश में कोरोना का कहर भी बढ़ने लगा है। राजस्थान में आज 24 घंटे में इक्यानवे नए केस सामने आए हैं। राजधानी जयपुर के बाद अब धौलपुर में भी कोरोना केस की संख्या बढ़ने लगी है। धौलपुर में बीते 24 घंटों के अंदर कोरोना के 55 नए मरीजों ने प्रशासन के सामने मुश्किलें खड़ी कर दी हैं। अब प्रशासन के सामने एक बार फिर से कोरोना की चुनौती सामने खड़ी हो चुकी है। जयपुर से एक खास रिपोर्ट आप देखिए।
में कोरोना के आंकड़ों में एक बार फिर बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। बीते 24 घंटे की अगर बात करें, बीते 24 घंटे में प्रदेश में इक्यानवे नए केस निकलकर सामने आए। राजधानी के बाद अब धौलपुर में भी केस की संख्या में बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। धौलपुर में बीते 24 घंटे में 55 नए केस निकलकर सामने आए, तो वहीं राजधानी में 17 नए केस निकलकर सामने आए और अब प्रदेश में एक्टिव केसों की संख्या 500 के पार यानी कि 538 पर पहुंच गई है। जिस तरह आंकड़े बढ़ रहे हैं, सरकार की चिंताएं भी बढ़ती जा रही है। मुख्यमंत्री, चिकित्सा मंत्री और तमाम जनप्रतिनिधि लोगों से अपील कर रहे हैं कि कोरोना गाइडलाइन की पालना हो, लेकिन पर्यटक स्थलों और बाजारों में कोरोना गाइडलाइन की पालना होते हुए दिख नहीं रही है। हालांकि सरकार की ओर से संसाधनों को दुरुस्त कर लिया गया है, लेकिन अब आंकड़े बढ़ रहे हैं तो सरकार की ओर से टेस्टिंग का दायरा भी बढ़ा दिया गया है। टेस्टिंग का दायरा अब तीन हजार से बढ़ाकर प्रतिदिन छह हजार करने के।
वहीं प्रदेश में चल रही गर्म हवाओं ने लोगों को परेशान करना शुरू कर दिया है। बड़े बुजुर्ग ही नहीं बल्कि बच्चे भी इस हीट वेव से खासे परेशान हैं और इस कारण हीट पर हीट जो है वो लगातार नजर आ रही है और हाइपर पायरेसिया और डिहाइड्रेशन का शिकार होकर के बच्चे अस्पतालों में भर्ती हो रहे हैं। बच्चों को 102 डिग्री से ऊपर का बुखार तक हो रहा है। वहीं अगर हम बात करें तो जयपुर के जेके लोन, जयपुरिया और अन्य सीएचसी सैटेलाइट आदि अस्पतालों में तो करीब 2000 की संख्या में बच्चे यहां हर रोज पहुंच रहे हैं। जानकारी देते हुए जयपुरिया अस्पताल के अधीक्षक और शिशु रोग विशेषज्ञ डॉक्टर अशोक गुप्ता ने बताया है कि हीट हाइपर पायरेसिया के मरीज अस्पताल में आ रहे हैं और बच्चों में हीट स्ट्रोक के लक्षण अभी नहीं देखे गए। साथ ही ऐसा एक भी मरीज अस्पताल में नहीं आया जो हीट स्ट्रोक का शिकार हुआ हो।
जब से गर्मी बढ़ी है तो बच्चों में ख़ास तौर से तेज़ बुखार की बीमारी बढ़ी है और ये बच्चे का जो लू या गर्मी का एक्सपोजर है उस वजह से हो रहा है और इस तेज़ बढ़े हुए तापमान की वजह से तीन समस्याएं बच्चों में ख़ास तौर से देखने को मिल रही हैं। पहली चीज़ तो ये कि उनका कंसंट्रेशन कम हो रहा है, थकान हो रही है और काम करने की इच्छा कम हो रही है, उसको हम बोलते हैं हीट फटीग, यानी कि बच्चों को लंबे समय से तेज़ गर्मी की वजह से एक फटीग वाली स्थिति आ गई है। हम अगर बचाव रखें, अभिभावक समझ लें कि भाई कमरा ठंडा रखें और बार बार तरल पदार्थ बच्चों को देते रहें तो लू से बच जाएंगे।
और प्रदेश में भीषण गर्मी का दौर जारी है। तपती गर्मी से लोगों का हाल बेहाल हो चुका है। मौसम विभाग के अनुसार मई के आखिर तक प्रदेश के कई जिलों में तापमान 50 डिग्री के पार पहुंच सकता है। जयपुर से देखिए एक खास रिपोर्ट।
प्रदेश में गर्मी का सितम लगातार बढ़ता ही जा रहा है। गर्मी अब लोगों को जलाने लगी है। बीते रविवार की अगर बात करें, नौ शहरों का तापमान 45 डिग्री के पार पहुंच गया और वहीं दो शहरों का तापमान तो 46 डिग्री के पार पहुंच गया है। मौसम विभाग की माने तो आगामी 24 घंटे के अंदर प्रदेश के अलग-अलग शहरों में हीटवेव चलेगा। जिस तरह मौसम विभाग ने चेताया है, तापमान में लगातार बढ़ोतरी देखने को मिल रही है। राजधानी जयपुर में भी तापमान बयालीस डिग्री के पार दर्ज किया गया है। वहीं अब घरों में एसी कूलर भी पूरी तरह से फैल होते जा रहे हैं। अभी मई की शुरुआत है, आगामी मई के अंत तक मौसम विभाग की माने तो प्रदेश के कई शहरों में तापमान 50 डिग्री के पार पहुंच जाएगा। इस भीषण गर्मी से बचने के लिए लोग कई तरह के हथकंडे भी अपना रहे हैं। जूस और पेय पदार्थों का सहारा भी लिया जा रहा है। लेकिन जिस तरह मौसम विभाग ने चेताया है कि तापमान में और बढ़ोतरी होगी, अब देखने वाली बात ये होगी इस प्रचंड गर्मी से बचने के लिए घरों में किस तरह के उपाय जो है आम जनता की ओर से किए जाते हैं। कैमरा पर्सन गिरीश के साथ मैं Basant, India news, Jaipur.
Rajasthan बजरी ट्रक ऑपरेटर वेलफेयर सोसाइटी ने बजरी माफियाओं पर सख्त कार्रवाई की मांग की है। सरकार से कार्रवाई की मांग करते हुए सोसाइटी के पदाधिकारियों का यह कहना है कि प्रशासन बजरी ट्रक ऑपरेटर को वसूली के नाम पर नाजायज परेशान करता है। वहीं मामले की जानकारी देते हुए यूनियन के प्रदेशाध्यक्ष ने बताया, अवैध बजरी माफियाओं पर कार्रवाई को लेकर मुख्यमंत्री, मुख्य सचिव, डीजीपी और खनन विभाग को भी ज्ञापन दिया गया है। तो बजरी माफिया पर कार्रवाई की मांग की जा रही है। बजरी ट्रक ऑपरेटर वेलफेयर सोसाइटी ने यह मांग की है और कार्रवाई को लेकर के बाकायदा एक ज्ञापन सौंपा गया है। इसमें ट्रक ऑपरेटर वेलफेयर सोसाइटी की तरफ से यह मांग की जा रही है। कार्रवाई को लेकर के बाकायदा ये ज्ञापन सौंप करके ये मांग की जा रही है कि जल्द से जल्द इस पर कदम उठाया जाए, कार्रवाई इसमें हो सके ताकि जो परेशानियां आ रही हैं उसका समाधान निकाला जा सके।
वेलफेयर सोसाइटी की ओर से सभी मीडिया कर्मियों को हम आभार व्यक्त करते हैं कि आप लोग हमारे बीच में आए। आपके सामने हम रख रहे हैं, उनको जन जन तक पहुंचाएंगे और राजस्थान सरकार तक भी पहुंचाएंगे। बजरी जा रही है, बजरी जा रही है, तो इस तरह की कई बातें हैं जिनके बारे में हम लोग आप लोगों को बताएंगे। हमने जो प्रेस नोट बना रखा है इसके अंदर भी हमने डाल रखा है, जैसे एमपी सरकार।
कुछ मांगे इस प्रकार से है कि देवली से अभी वैध बजरी जयपुर के लिए ट्रांसपोर्ट की जा रही है। उसके दौरान हमारे को ट्रांजिट टाइम छः घंटे का दिया जाता है। छः घंटे के दौरान गाड़ी जयपुर तो पहुंच जाती है, लेकिन वो गाड़ियां खाली नहीं हो पाती हैं। खाली नहीं होने के कारण गाड़ियां मंडियों में खड़ी हो जाती हैं। पुलिस और माइनिंग विभाग की टीमें मंडियों में चली जाती हैं। उन गाड़ियों को ले जाकर थाने में बंद कर दी जाती हैं और उनमें जीपीएस सुविधाएं लगी हुई हैं। उन गाड़ियों में सब सब कुछ है गाड़ियों का। अगर वो सही सिस्टम से चेक करें तो उन गाड़ियों को बंद करने का।
जयपुर में चोरों के हौसले बुलंद हैं। आपको बताएँ कि चोरों ने एक शादी में चोरी की घटना को अंजाम दिया। चोरों ने शादी के दौरान एक होटल से लाखों रुपए से भरा बैग चोरी करके मौके से फरार हो गए। चोरी की पूरी वारदात सीसीटीवी कैमरे में कैद हो गई है। सीसीटीवी कैमरे में एक बच्चा बैग को उठाकर भागते हुए नजर आ रहा है। फिलहाल मामले को लेकर थाने में शिकायत दर्ज करवा दी गई। वहीं पुलिस विभाग की टीम आरोपियों की तलाश में जुट चुकी है। तो चोरों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं और ऐसे में छोटे बच्चों को भी आप उनका इस्तेमाल किया जाता है। और ये आप तस्वीरों के जरिए देख रहे हैं। दरअसल ये जो पूरी तस्वीरें हैं ये कैमरे के अंदर कैद हो जाती हैं और ये पूरी वारदात जो है सीसीटीवी कैमरे के अंदर कैद हो गई है। ये आप देख रहे हैं एक बैग जो कि छोटे से बच्चे के हाथ में नजर आता है। तो पुलिस हालांकि चोरों की तलाश कर रही है, लेकिन शादी में शामिल होकर के लाखों रुपए उड़ाने का ये मामला सामने आया है और इसके बाद से अब पूरे इलाके में हड़कंप मचा हुआ है। जयपुर के दूदू थाना क्षेत्र के नेशनल हाईवे 48 पर एक ट्रेलर और कंटेनर में जबरदस्त भिड़ंत हो गई। हादसे में ट्रेलर के ड्राइवर और परिचालक दोनों गंभीर रूप से घायल हो गए हैं। सूचना पर पहुंची पुलिस ने एंबुलेंस की मदद से घायलों को अस्पताल में भर्ती करवाया और प्राथमिक उपचार के बाद जयपुर एसएमएस अस्पताल में रेफर किया गया। वहीं हाईवे से क्षतिग्रस्त वाहनों को क्रेन की सहायता से हटवाकर यातायात सुचारू रूप से चालू करवाया गया। तो ट्रेलर और कंटेनर में जबरदस्त भिड़ंत हो गई और इस दौरान ट्रेलर और कंटेनर में जब ये टक्कर होती है और उसके बाद की ये तस्वीरें आप देख रहे हैं। नेशनल हाईवे 48 पर ये सड़क हादसा हुआ है। जैसे ही इस हादसा होता है उसके बाद घायलों को एम्बुलेंस की मदद से अस्पताल तक पहुंचाया जा सक जाता है और ट्रेलर और कंटेनर की इस भिड़ंत में कुछ लोग इसमें घायल भी हुए हैं। तो ट्रेलर और ड्राइवर, ट्रेलर का जो ड्राइवर है वो इस दौरान क्षतिग्रस्त हो जाता है, दुर्घटनाग्रस्त हो जाता है और इस दौरान जो दुर्घटना ये होती है उसमें ट्रेलर और कंटेनर में ज़बरदस्त भिड़ंत देखने को मिलती है और उसके बाद से ही नेशनल हाईवे 48 पर ये जब सड़क हादसा होता है तो घायल जो लोग हैं उनको तुरंत ही अस्पताल में पहुंचाया जाता है, जहां पर उनका इलाज किया जा रहा है। लेकिन जो ट्रेलर और कंटेनर के बीच भिड़ंत होने के बाद क्षतिग्रस्त दोनों वाहनों को वहां से हटाने की कोशिश की जाती है। वहीं दूसरी तरफ घायल को एम्बुलेंस की मदद से अस्पताल तक पहुंचाया जाता है। पेशकश में फिलहाल के लिए बस इतना ही। नमस्कार।